क्या आपके भी गुड़हल के पौधे में इस तरीके की प्रॉब्लम है कि कलियाँ अपने आप ही खिलने के पहले गिर जाती हैं या कलियाँ पीली होकर के अंदर ही मुरझा जाती हैं और सूखने लगती हैं? तो आज के वीडियो में मैं आपको कंप्लीट केयर बताने वाली हूँ, जिससे आप सर्दियों में अपने गुड़हल के पौधे को बहुत ही अच्छे से संभाल कर रख सकते हैं। ये जो वाइट चार दाने दिख रहे हैं, ये आपके गुड़हल को पूरी सर्दी फूलों से भर कर रखेंगे और गुड़हल का पौधा स्वस्थ रहेगा। अक्सर गुड़हल में ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है कि पत्तियाँ सिकुड़ी हुई हैं या फ्लावर जो हैं वो पूरे खिलते नहीं हैं या फिर पत्तियाँ पीली होकर के गिरने लगती हैं। तो ये जो खाद है ये आपके गुड़हल पर बहुत ही अच्छा असर डालेगा, यानी कि गुड़हल को पूरी तरीके से ये स्वस्थ बनाएगा। नई ब्रांच को लेने में और इसके स्टेम को मोटा करने में, पत्तियों को लश ग्रीन लेने में और बहुत सारी कलियाँ लेने में ये हेल्प करेगा। सर्दियों में अक्सर गुड़हल का पौधा मुरझाने लगता है या बेजान सा हो जाता है, फ्लावरिंग बिल्कुल भी बंद हो जाती है, तो इस खाद को दीजिए, ये आपके गुड़हल पर बहुत ही अच्छा असर करेगा। आप इसे हाइब्रिड और देसी दोनों ही गुड़हल पर दे सकते हैं। कई लोगों की क्वेरी थी कि कैसे पता होता है कि ये हाइब्रिड है और ये देसी है। देसी गुड़हल सालों भर फ्लावरिंग करते हैं और हाइट में भी ज़्यादा होते हैं और भी बहुत सारे पहचानने के तरीके हैं, लेकिन जो हाइब्रिड है वो स्मॉल होते हैं, छोटे होते हैं और वो सिर्फ सर्दियों में ही फ्लावरिंग करते हैं, गर्मियों में कभी इक्का दुक्का फ्लावरिंग कर देते हैं। हाइब्रिड को जो गुड़हल है उसे ज़मीन में नहीं लगाना चाहिए, उसे हमेशा आप छोटे कंटेनर में लगाइए। और यदि देसी गुड़हल का पौधा लगा रहे हैं तो आप ज़मीन में लगा सकते हैं यदि आपके पास जगह है, नहीं तो 10 से 12-15 इंच के कंटेनर में आप बहुत अच्छे से लगा सकते हैं। देखिए, मेरे भी गुड़हल की पत्तियां पीली हो रही हैं। अब 2-3 सिचुएशन हो सकती है पत्तियों के पीले होने के। पहली तो बहुत ही कॉमन है कि मिट्टी में न्यूट्रिशन की कमी है, लेकिन दूसरी चीज़ ये है कि यदि आपने पर्याप्त मात्रा में पानी नहीं दिया है और गमले की मिट्टी काफ़ी दिनों से ड्राई हो गई, यानी 2 दिन 3 दिन से ड्राई है, तो गुड़हल के लिए 3 दिन का सूखा बहुत होता है। इस तरीके की यदि मिट्टी है तो कलियां भी सूखेंगी और पत्ते भी पीले हो जाएंगे, क्योंकि गुड़हल को अपनी मिट्टी में मॉइस्चर बहुत पसंद है। मॉइस्चर करने के लिए ओवर वाटर नहीं करना है। आज के वीडियो को देख करके आपको पता चलेगा कि मिट्टी में मॉइस्चर को कैसे बना करके रखते हैं, जो कि बहुत ज़रूरी है सारे फ्लावरिंग वाले प्लांट के लिए। ये जितनी भुरभुरी मिट्टी आपको दिख रही है, यदि ऐसी मिट्टी है तो ये कारण है पत्तियों के पीले होने के और पत्तियों के मुड़ने के। तो आपके गुड़हल में यदि ये वाली प्रॉब्लम है तो आप सॉल्व कर सकते हैं। वैसे मेरे गुड़हल में बहुत सारी कलियां बन रही हैं, लेकिन पत्तियां सडनली एक दिन पहले मैंने देखा पीली होने लगी हैं, तो मुझे ये समझ में आया कि मिट्टी में तो न्यूट्रिशन है, लेकिन पानी शायद 2 दिनों से दिया नहीं है, क्योंकि अभी थोड़ी नवरात्रि में बिज़ी होने की वजह से। तो यदि आपने पानी रेगुलर नहीं दिया है तो रेगुलर पानी दीजिए। दूसरी चीज़ ये है कि खाद कौन सी दें, खाद बहुत ज़रूरी है। सर्दियों में पूरे दिन के सनलाइट में तो रखना ही है पौधे को और गुड़ाई भी करते रहनी है।
खाद कौन सी देनी है ये जानना ज़रूरी है। सर्दियों के पहले ये खाद अभी यदि आप दे देते हैं अक्टूबर में, तो अब आपको एक महीने के बाद नवंबर में ही खाद देना है। देखिए, वर्मी कंपोस्ट या कंपोस्ट तो हम अक्सर अपने पौधे में यूज़ करते हैं, लेकिन ये ऐसी चीज़ होती है जो हर एक पंद्रह दिनों पर एक एक या दो दो चम्मच आपको गमले में डालनी होती है। और यदि ज़मीन में आपने पौधा लगा रखा है तो रूट्स के पास से चारों तरफ से गुड़ाई कर दीजिए और इस खाद को मिट्टी में दबा दीजिए, ऊपर से नॉर्मल सॉइल भर दीजिए। लेकिन खाद इसलिए ज़रूरी मैं कह रही हूँ कि गुड़हल को देना ज़रूरी है क्योंकि गुड़हल एक हैवी फीडर होता है और गुड़हल को यदि आप साल में एक या दो बार फर्टिलाइज़ करेंगे तो बहुत अच्छी फ्लावरिंग नहीं होती है। गुड़हल को हमेशा अपनी मिट्टी में न्यूट्रिशन चाहिए। देखिए, इस गमले की मिट्टी मैंने आपको दिखाया कितनी मॉइस्चर है उसमें और कलियां भी बहुत सारी बनी हैं। अब आपको एक चीज़ और करना है, यदि आपके गुड़हल पर मिलीबग है जो कि बहुत ही कॉमन है, मिलीबग्स का अटैक तो होता ही है। सबसे पहले ट्रीटमेंट शुरू करने के पहले आपको क्या करना है, पाँच छः केले के छिलके ले लीजिए। मैं अपने पाँच गमलों के लिए बना रही हूँ। पाँच छः केले के छिलके ले लीजिए और इसे पानी में रात भर भिगो दीजिए। देखिए, जो ये पानी है ये पोटेशियम युक्त है, ये तो कई बार मैं आपको बताती हूँ, लेकिन इसका सबसे ज़्यादा बेनिफिट ये होता है कि जो मिट्टी है उसमें मॉइस्चर बहुत ज़्यादा बना रहता है नेचुरल तरीके से, अलग से पानी डालने की ज़रूरत नहीं होती। देखिए, जो इतनी सूखी मिट्टी है ये ऐसी सूखी बिल्कुल नहीं रहेगी यदि इसका आप हमेशा इस्तेमाल करेंगे। मिट्टी एकदम मॉइस्चर वाली रहेगी और रिच रहेगी, जिससे कि आपके पौधे में फ्लावरिंग बहुत ही अच्छी होगी। और ये आप अपने सभी फूलों वाले पौधों के साथ कर सकते हैं। मेरे इस गमले में एक साथ कम से कम 20 से 25 कलियां बनी हैं और ऐसा सभी गुड़हल के साथ है। ये जो गुड़हल का पौधा दिख रहा है, देखिए इसके हर ब्रांच पर कली बनी है, अलग से कोई खाद नहीं दिया, वही खाद जो आप लोगों के साथ शेयर करती रहती हूँ वही खाद देती हूँ। लेकिन खाद के साथ जो तीन चार चीज़ें हैं, गुड़ाई करना और पौधे में थोड़ी ट्रिम करना। अब कई लोगों की क्वेरी थी कि क्या अभी ट्रिम कर सकते हैं। हाँ, सॉफ्ट ट्रिमिंग आप कभी भी कर सकते हैं। जैसे आपका पौधा एक बार फ्लावरिंग कर चुका है और वहाँ कलियाँ बनी हैं तो उसके नीचे से आप कट कर दीजिए। देखिए, कुछ इस तरीके से अभी करके मैं आपको दिखा रही हूँ। जो पतली स्टेम है उसे ही काटना है। चाहे तो आप एक इंच और मोटी वाली स्टेम को भी काट सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा डीप कटिंग अभी ना करें क्योंकि पौधे में अभी ग्रोथ थोड़ी सी कम हो जाएगी। लेकिन फैब के मंथ में फिर से आप इसे बहुत अच्छे से ट्रिम करके एक शेप दे सकते हैं। देखिए, जो केले के छिलके थे उन्हें मैंने पानी में भिगो दिया है। जब आप पानी में रात भर भिगोते हैं तो ये केले के जो छिलके हैं ये सॉफ्ट हो जाते हैं और पानी में इसका अर्क मिल जाता है। अब अगले दिन आप उसके पानी को गमले में जितनी रिक्वायरमेंट है यूज़ कर लीजिए, कुछ और मिलाने की ज़रूरत नहीं है। और जो छिलके बच गए हैं उनमें और पानी डाल करके रख दीजिए और तीन दिन के बाद फिर से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। केले के छिलके वाले जो पानी होते हैं, जो फर्टिलाइज़र है, इसे थ्री टू फोर डेज़ पर आप रिपीट कर सकते हैं। लेकिन इसके साथ क्या चीज़ आपको देना है वो है fungicide.
Fungicide सिर्फ आपके पौधे पर मिलीबग्स हटाने या फंगस को हटाने के काम में नहीं आता है, बल्कि पौधे को स्ट्रॉन्ग करता है, कलियों को मजबूत करता है। आप इसका इस्तेमाल करके देखना, ज़रूर हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा यदि जिनके पौधे में कलियां गिरती हैं या खिलती नहीं हैं। आप Fungicide इस तरीके से एक चम्मच ले लीजिए और एक या डेढ़ लीटर जितना बड़ा स्प्रे बॉटल है वो स्प्रे में डालिए और अच्छे से उस जगह पे आप स्प्रे कर दीजिए जहाँ पर की पत्ते मुड़े हैं या फिर कली बनती तो है लेकिन कली सूखने लगती है। अच्छे से स्प्रे कर दीजिए। शाम के समय आप इसका स्प्रे कर दीजिए, अच्छे से स्प्रे कर दीजिए पत्तों पर। इसका रिज़ल्ट बहुत ही जल्दी देखने को मिलता है, यानी नेक्स्ट डे ही आप इसका रिज़ल्ट देखेंगे कि बहुत ही बढ़िया इससे जो है आपके पत्ते जो मुड़ रहे थे या येलोइश हो रहे थे वो सारे सही हो जाएंगे। देखिए मेरे हर एक गुड़हल पर इस वजह से ही कलियां बनी हैं क्योंकि मैं Fungicide का हमेशा इस्तेमाल करती हूँ। अच्छा, एक चीज़ और है, गुड़हल पर मिलीबग्स होते ही हैं, वो कलियों के अंदर ही छुपे होते हैं, तो कई बार मिलीबग्स की संख्या ज़्यादा हो जाती है तो कलियां खिल नहीं पाती हैं, तो इसके इस्तेमाल से मल्टीपल फ़ायदे हो जाएंगे। अब ये जो चीज़ है ये बहुत आसानी से आपको नर्सरी पर मिल जाएगा, ऑनलाइन भी मिल सकता है। ये है कैल्शियम नाइट्रेट की गोलियां। सस्ता ही होता है, कोई बहुत कॉस्टली नहीं होगा। पचास से साठ रुपये में एक छोटा पाउच आप ले सकते हैं। और इसके पाँच से छः दाने आपके दस इंच के कंटेनर पर बहुत ही अच्छे से वर्क करेगा। और गुड़हल पर जितनी भी समस्याएं हो रही हैं कि कलियां कम बन रही हैं, पत्ते पीले हो रहे हैं, या सर्दियों में फूल बहुत ही छोटे-छोटे निकल करके आ रहे हैं, या फिर पौधे की जितनी भी प्रॉब्लम है, सर्दी शुरू होने के पहले ये चार से पाँच दाने दस इंच के कंटेनर में आप डायरेक्टली सॉइल में भी डाल सकते हैं या फिर आप इसे पानी में घोल करके भी दे सकते हैं। ईज़िली सॉल्युबल है, पानी में बहुत अच्छे से घुल जाता है। अब इसको रिपीट कब करना है, हर एक पंद्रह दिनों पर आप इसे रिपीट कर सकते हैं। इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा होता है। इसे आप हाइब्रिड और देसी दोनों प्रकार के गुड़हल पर इस्तेमाल कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए।